हेलो जी, नमस्ते, राम राम, गुड मॉर्निंग, आदाब, सत श्री अकाल, सलाम। उम्मीद करती हूँ कि मेरा यूट्यूब परिवार और आप सभी ठीक होंगे, मस्त होंगे और खूब अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। और भाई आज की शुरुआत ये किचन में ना ये अचार का मसाला भी जो मैंने कढ़ाई में डाला हुआ है, ये ना काफ़ी दिन हुए पिसा हुआ रखा था, तो आज इसकी बारी आ गई थी। मास्टर जी लेके आए थे ये मिर्ची कल, तो अचार तो मैंने कल डालना था इसका, तो मुझे कल ना टाइम बिल्कुल भी नहीं लगा, तो फिर आज मैंने यही सोचा कि और काम बाद में करेंगे, पहले ये अचार वाला काम कर दूं, क्योंकि नहीं तो फिर ये मिर्ची ख़राब हो जाएगी। धो के मैंने मिर्ची को अच्छे से सुखा लिया था। और ये जो मसाला है भाई, इसमें ना कलौंजी, धनिया, जीरा, सौंफ और वो क्या होता है वो भूल गई, क्या होता है, नहीं मुझे याद नहीं आ रहा है क्या नाम था उसका, चलो जो भी था। और चाट मसाला और नमक डाल के ना मैंने इसको मिक्स कर लिया था भाई। और ये एक साइड में ना मैंने तेल पक मतलब गरम कर लिया था, पका लिया था तेल को। और इसमें तेल में ना हींग पहले से ही डाल दिया था। और भाई ये रेड जो लाल मिर्ची होती है ना, ये बिल्कुल नहीं डाली है, तो काट के थोड़ी तीखे वाली मिर्ची हरे वाली ही डाली है। और बस ये हो गया था। तो थोड़ी सी इसमें ना और मतलब कमी सी थी, तो मैंने एक दो मिनट के लिए ना फिर दोबारा से गैस चला दी थी। और ये ना पक गया था और ठंडा भी हो गया था अच्छे से, तो फिर मैं इसको डिब्बे में डालने लगी थी। और ये ना सिर्फ थोड़ा ही बना के फ़ायदा होता है इसको, क्योंकि अगर ये पुराना हो जाए ना फिर इसके टेस्ट ख़राब सा हो जाता है। तो ये ताज़ा ताज़ा ही अच्छा लगता है, कम से कम बस दस या बारह दिन का हो, इससे ज़्यादा नहीं। तो वही है, ये ताज़ा ताज़ा ही अच्छा लगता है। और मैंने ना इसी हिसाब से बनाया है कि ये भी ज़्यादा ना बने और फिर ज़्यादा दिन तक ना रहे, तो इसको ना हम <laughs> आठ नौ दिन में, दस दिन में ख़त्म कर देंगे भाई, इतना ही बनाया है। तो ये सारा मैंने इसमें डिब्बे में कर दिया है सेट। <laughs> और टेस्टी भी लगता है भाई ये, है ना, हरी मिर्च का अचार। तो फिर भाई मैं अचार ही लगा रही थी, अचार बना रही थी, तो आ गए थे भाई और। तो मैंने आपको पहले भी बताया था ना भाई की शादी है, तो ये आ गए थे भाई हमारा कार्ड लेके, कज़न ब्रदर की शादी है।
तो तो ये कह रहे थे कि हमारी वीडियो मत बनाओ, हमें शर्म आती है। तो फिर मैंने कहा भी ऐसे कैसे पता चलेगा मेरे भाई आए थे। <laughs> तो फिर मैं क्या वीडियो तो मैं थोड़ी सी ज़रूर बनाऊंगी, बेशक आंखें नीचे कर लो। तो ये हंस रहे थे, शर्मा रहे थे और मैंने इनको कहा चलो भी राम राम करो। <laughs> तो भाई उनके जाने के बाद चले गए थे भाई, उन्होंने खाना वाना कुछ नहीं खाया, चाय पी के चले गए क्योंकि उनको काम अभी बहुत सारे हैं। तो फिर मैंने भी जिद नहीं की, तो वो चले गए थे। और फिर मुझे भी जाना था भाई शादी में, तो मैं नहा के आ गई थी भाई और बाल धो के, क्योंकि मैं भी लेट हो चुकी थी। और ईशांत के पापा ने फ़ोन कर दिया था कि जल्दी से तैयार हो जाओ और मैं आ रहा हूँ, फिर ये मत बोलना अभी रुक जाओ, दो मिनट रुक जाओ, तीन मिनट <laughs> रुक जाओ। तो उनके आने से पहले भी मैं भी तैयार हो ली थी। और ये <laughs> देखियो हम शादी में जाके आ भी गए हैं भाई, और आते ही मैंने ना झाड़ू उठा लिया। तो शादी में भाई ईशांत को तो हमने ना स्कूल से ही ले लिया था, क्योंकि शादी ना ईशांत के बिल्कुल स्कूल के पास ही थी, बिल्कुल दस पंद्रह कदम का ही फ़र्क था बस इतना सा। तो ईशांत को हमने वहीं से ले लिया था और ईशांत ने ना शादी यूनिफॉर्म में ही करी है। <laughs> तो आते ही भाई फिर मैं सुबह तो आपको पता ही है बिजी थी, तो आते ही ना झाड़ू पोछा उठा लिया था, क्योंकि मेरा ना झाड़ू पोछे वाला काम रह गया था सुबह। तो फिर मैंने कहा चलो मैं झाड़ू पोछा कर लेती हूँ। और ये दोनों पड़ गए थे भाई, ये कह रहे थे हमें मत छेड़ना, थोड़ी देर रेस्ट करने दो। ईशांत का भी टेस्ट था ना आज, वो भी थोड़ा सा उदास सा था, पता नहीं उसका टेस्ट शायद अच्छा नहीं हुआ, तो आज ईशांत को कुछ हो रखा है <laughs> ये नहीं पता, उसने बताया नहीं क्या हुआ। तो बस मैं फिर लगी थी भाई और झाड़ू निकाल दी थी भाई। और ना मुझे ये नहीं पता कि झाड़ू मैंने किधर से कहाँ से निकाल ली, जिधर भी मुंह हुआ उधर से ही उसी डोर से निकाल दी भाई। तो यही आज मुझे खुद नहीं पता कि मैं पोछा भी कहाँ से लगा रही हूँ, ये मैट वगैरह ना मैंने उठाई नहीं, मैं क्या साथ के साथ उठाती जाऊँगी और क्या करूँ। तो इन्होंने भी मेरी हेल्प नहीं की कुछ तो भाई, और कपड़े भी मैंने चेंज नहीं किए। मैं सोच तो रही थी पहले कपड़े चेंज कर लूँ, फिर मैंने सोचा फिर मेरे पाँच दस मिनट ख़राब होएंगे, तो मैं पहले पोछा ही कर देती हूँ और फिर रात को फिर दोबारा से शादी में जाना है। <laughs> तो बस यही है भाई, क्या करें, शादी में जाना भी ज़रूरी है, अगर कोई बुलाता है तो फिर भाई शादी में जाना भी ज़रूरी है।
तो ये मेरी भाई आधी लॉबी हो गई है, सोफ़ा एरिया, और आधा रह गया भाई इस साइड का एक। तो पहले मैं इसमें रूम में आ गई तो भाग भाग के, भाग भाग के सारे काम हो रहे हैं भाई। और ये मैंने ना लाइजोल इसी में ही डाल लिया था मग में, और बस ऐसी मैंने आज तो ना मतलब ऐसी ही टेम्परेली से काम कर दिए हैं। नहीं फिर भी भाई पोचा अच्छे से लगा है, तो ऐसे भी अच्छा लग जाता है पोचा। तो ये देखिए जी, अभी इस रूम में से निकल के दूसरे रूम में जाएंगे। और भाई जिसने भी वीडियो को लाइक नहीं किया प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल को कर लीजिए subscribe, और मेरे यूट्यूब परिवार का खूबसूरत सा प्यारा सा हिस्सा <laughs> बन जाइए, सदस्य बन जाइए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। और हो सके तो प्लीज़ वीडियो को शेयर भी ज़रूर कर दिया करो भाई, वीडियो को शेयर ज़रूर कर दिया करो। <laughs> लाइक मत किया करो चाहे तो शेयर ज़रूर कर दिया करो। बस ये रूम भी मेरा कंप्लीट हो चुका था और फिर चलते हैं अभी दूसरी साइड।
पहले तो मैंने सोचा था कि चलो मैं हाथ से ही पोछा लगा दूंगी, तो फिर भाई बैठा ही नहीं गया, तो फिर मैंने हाथ की बजाय फिर मैं वाइपर लेके आई थी, फिर वाइपर से ही पोछा लगाने लगी थी। और मैं कह रही थी ना आधा हिस्सा इसका रह गया था भाई सोफे एरिए का, ये लॉबी वगैरह वॉश बेसिन की साइड से रह गया था, तो आधा कंप्लीट हो चुका है। बस आज तो यही भागम भाग में ना सारा दिन निकल गया। और फिर अब ये करके ना थोड़ी देर रेस्ट करूँगी, फिर वही बात है, फिर शाम की जाने की तैयारी करनी है। दो दो बार तैयार होना भाई बड़ा मुश्किल सा हो जाता है, मेरे को तो बड़ा मुश्किल लगता है अपने <laughs> बालों में ही, मुझे तो एक दो घंटा तो बालों के लिए ही लग जाता है इनको सुलझाने में। तो मैं बस सोच रही थी हाय अब शाम को फिर जाना पड़ेगा। और जी भागम भाग में लग गया है पोचा, तो <laughs> फिर भी चलो <laughs> ठीक टाइम पे ना मेरा पोचा लगने वाला काम ना, पोचा लगाने वाला काम ख़त्म हो चुका है। तो पर आज मैंने वैसे नहीं किया जैसे मैं मैट वगैरह सारे बाहर निकालती थी पहले और अच्छे से, आज तो बस यही है कि चलो काम हो गया बस। <laughs> तो भाई फिर आपको कल मिलेंगे कल के न्यू vlog में, और कल तक आप सभी अपना रखना ख्याल, खुश रहना, मस्त रहना। और एक बार फिर से अगर चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए। और फिर मिलेंगे आपको कल। बाय।